Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Subhash study centre. आज के इस video में मैं लेकर के आ चुका हूं कक्षा 10 के जितने भी मेरे प्यारे बच्चे 2025 की board परीक्षा देंगे। 2025 की board परीक्षा में हिंदी विषय में 70 में 70 का स्कोर करना चाहते हैं तो आप सभी लोग इस model paper को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस model paper से आप बहुत ही आसानी से 70 में 70 का स्कोर कर लेंगे। और साथ ही मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ जो प्रश्न है इस model paper में आप लोग इन सभी प्रश्नों को तैयार कर लेंगे। पूरे पेपर को मैं सॉल्व कराऊंगा आज के इस video में। तो जितने भी मेरे प्यारे बच्चे कक्षा 10 में हैं, आप सभी लोग चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, video के लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, समय आपको मिलेगा board exam में 3 घंटे 15 मिनट का। पेपर का पूर्णांक कितना रहेगा? 70 अंकों का रहेगा। पेपर प्रत्येक विषय का 70 अंकों का रहेगा। यहाँ पर निर्देश है मेरे प्यारे बच्चों, पहला निर्देश है प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। 3 घंटे 15 मिनट का जो समय आपके पास रहेगा, इसमें से 15 मिनट आपको मिलेंगे किस लिए? पेपर को पढ़ने के लिए, और 3 घंटे का समय आपके पास रहेगा पेपर को हल करने के लिए। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न पत्र दो खंडों में, खंड आ तथा खंड बा में विभाजित है। प्रश्न पत्र के खंड आ में बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, जिसमें सही विकल्प का चयन करके OMR sheet पर नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से काला करें। प्रश्न पत्र के जो खंड आ हैं, यानी प्रश्न पत्र का जो खंड आ है, इसमें बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं, जिनकी संख्या मेरे प्यारे बच्चों रहेगी 20, और इन 20 प्रश्नों का आंसर यदि आपने OMR sheet में, यानी OMR sheet में काले पेन से या नीले पेन से सही उत्तर भर दिया तो पूरे पूरे 20 नंबर आपके पक्के हो जाएंगे, चाहे राइटिंग आपकी अच्छी हो या फिर ना हो। मेरे प्यारे बच्चों, प्रत्येक प्रश्न जो होगा 1 नंबर का होगा, क्योंकि यहाँ पर निर्देश में लिखा है खंड आ में जो बहुविकल्पी प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न 1 अंक का होगा। OMR sheet पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटे नहीं तथा इरेजर एवं वाइटनर आदि का प्रयोग बिल्कुल ना करें। एक बार आपने OMR sheet में विकल्प काला कर दिया, मान लीजिए पहला प्रश्न है और इसके ऑप्शन ए, बी, सी और डी हैं। अब आपने क्या किया है, पहले प्रश्न का आंसर सही है सी वाला, आपने जल्दबाजी में या गलती से आपने सी के अलावा कोई भी ऑप्शन काला हो गया, यानी कोई भी गोला काला हो गया है, मान लीजिए ए वाला गोला आपने काला कर दिया, सही था सी वाला, अब आप ना तो इसको आप काट सकते हैं, ना ही इसमें इरेजर का प्रयोग कर सकते हैं, ना ही वाइटनर का कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। इसलिए जब भी आप गोला काला करेंगे सावधानी पूर्वक करेंगे, जब तक आपको कंफर्म ना हो जाए कि प्रश्न का आंसर क्या है तब तक आप गोला मत भरिएगा। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, इस चीज का विशेष ध्यान देना है आप सभी को। आगे निर्देश है, प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके अंक निर्धारित हैं, यानी कौन सा प्रश्न कितने अंक का है। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप देखेंगे खंड आ के अंतर्गत बहुविकल्पी प्रश्न, जिसके लिए 20 अंक निर्धारित हैं, 20 प्रश्न होंगे, 20 नंबर के होंगे। पहला प्रश्न यहाँ पर आप लोग जरूर तैयार कर लेना, ये सभी प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं आपकी बोर्ड परीक्षा 2025 के लिए। साथ ही मैं आपको बता दूं कि एक प्रश्न से मैं आपको कई प्रश्न तैयार करा दूंगा, इसलिए आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। मेरे प्यारे बच्चों, पहला प्रश्न है, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? इस प्रश्न का उत्तर होगा बी वाला ऑप्शन सही, द्विवेदी युग के। बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? द्विवेदी युग के लेखक हैं। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर दूसरा प्रश्न है, चिंतामणि। चिंतामणि किस विधा की रचना है? तो चिंतामणि मेरे प्यारे बच्चों निबंध विधा पर आधारित रचना है, पहला ही ऑप्शन सही होगा। अब चिंतामणि के लेखक कौन है? यदि प्रश्न आता है कि चिंतामणि के लेखक कौन हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। आप लोग ध्यान देंगे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं चिंतामणि रचना के लेखक और यह रचना निबंध विधा पर आधारित रचना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की एक और रचना आप लोग तैयार कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, रस मीमांसा। रस मीमांसा भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की ही रचना है। मेरे प्यारे बच्चों, आप इसको जरूर याद कर लेना। यदि पूछा जाता है कि रस मीमांसा किस विधा पर आधारित रचना है, तो मेरे प्यारे बच्चों आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे, आलोचना विधा पर आधारित है रचना रस मीमांसा। चलिए यहाँ आपने एक प्रश्न से कई प्रश्न क्लियर कर लिए जो आपकी बोर्ड परीक्षा 2025 में 100% पूछे जाएंगे। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न है, गबन किसकी रचना है? तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, गोदान, गोदान गबन, सेवा सदन, सेवा सदन, गोदान, गबन, सेवा सदन और निर्मला, रंगभूमि, रंगभूमि और कर्मभूमि। गोदान, गबन, सेवा सदन, निर्मला, रंगभूमि और मेरे प्यारे बच्चों कर्मभूमि, ये प्रमुख रचनाएं हैं। किसकी लिखी गई? मुंशी प्रेमचंद जी हैं इन रचनाओं के लेखक। यदि प्रश्न आता है गोदान किस विधा की रचना है या गबन किस विधा की रचना है, सेवा सदन, निर्मला, रंगभूमि या कर्मभूमि, ये किस विधा पर आधारित रचनाएं हैं, तो ये सभी रचनाएं मेरे प्यारे बच्चों किस विधा पर आधारित हैं? उपन्यास विधा पर आधारित हैं। ये मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखे गए बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास हैं। मेरे प्यारे बच्चों आप लोग ध्यान दीजिएगा, गोदान, गबन, सेवा सदन, निर्मला, रंगभूमि, कर्मभूमि, ये सभी उपन्यास विधा पर आधारित रचनाएं हैं। और मेरे प्यारे बच्चों आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी गई रचनाएं हैं। चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न है, शुक्ल युग की समयावधि या समय सीमा क्या है? तो शुक्ल युग सन 1919 ईस्वी से 1938 ईस्वी तक माना जाता है। यहाँ पर बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न यहाँ पर ध्यान देंगे आप लोग, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? तो नीड़ का निर्माण फिर मेरे प्यारे बच्चों यह रचना है किस विधा पर आधारित? आत्मकथा विधा पर आधारित रचना है। साथ ही मैं आपको बता देना चाहता हूं मेरे प्यारे बच्चों कि आत्मकथा विधा पर आधारित रचना कौन सी है? नीड़ का निर्माण फिर, इसके लेखक कौन हैं? तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, हरिवंश राय बच्चन जी। हरिवंश राय बच्चन जी हैं इस विधा के रचनाकार। मेरे प्यारे बच्चों नीड़ का निर्माण फिर के लेखक कौन हैं? हरिवंश राय बच्चन जी हैं। तो यहाँ पर आपके दो प्रश्न कंप्लीट हो गए। चलिए अगला प्रश्न है, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? तो मेरे प्यारे बच्चों आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, प्रिय प्रवास के लेखक कौन हैं? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। कौन है लेखक? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी हैं प्रिय प्रवास रचना के लेखक। मेरे प्यारे बच्चों यह किस विधा की रचना है? नहीं, यहाँ पर प्रश्न है कि यह जो है किस युग की रचना है? तो प्रिय प्रवास द्विवेदी युग की रचना है। द्विवेदी युग की रचना है प्रिय प्रवास, लेखक हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी। और द्विवेदी युग की रचना एक और है जो कई बार board exam में पूछी गई है, साकेत। साकेत के लेखक कौन है? मैथिली शरण गुप्त जी। और यह भी किस विधा पर आधारित है? आप लोग ध्यान दीजिएगा, यह भी मेरे प्यारे बच्चों आप लोग ध्यान दीजिएगा, मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा रचित महाकाव्य के अंतर्गत आता है। चलिए अगला प्रश्न है, मधुशाला किसकी रचना है? तो मधुशाला मेरे प्यारे बच्चों किसकी रचना है? हरिवंश राय बच्चन जी की। आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे, मधुशाला, मधुबाला और मधुकलश। मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, ये तीनों ही रचनाएं किसकी हैं? हरिवंश राय बच्चन जी की हैं। अगला प्रश्न मेरे प्यारे बच्चों है, भारत भारती किसकी रचना है? तो मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है भारत भारती। मैथिली शरण गुप्त जी को राष्ट्र कवि की उपाधि से भी सम्मानित किया गया था। किस उपाधि से? राष्ट्र कवि की उपाधि से। चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न है, आधुनिक काल कब से कब तक है? तो आधुनिक काल मेरे प्यारे बच्चों सन 1843 ईस्वी से अब तक का समय आधुनिक काल के अंतर्गत आता है। मेरे प्यारे बच्चों video को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला प्रश्न मेरे प्यारे बच्चों है, मतिराम किस युग के कवि हैं? तो मतिराम मेरे प्यारे बच्चों रीति काल के कवि हैं। और साथ ही आप लोग ध्यान दीजिएगा, हास्य रस का स्थायी भाव क्या है? तो हास्य रस का स्थायी भाव क्या है? हास है। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर सी वाला ऑप्शन। शोक किस रस का स्थायी भाव है? शोक है करुण रस का स्थायी भाव। रति किस रस का स्थायी भाव है? श्रृंगार रस का। निर्वेद किस रस का स्थायी भाव है? तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे, इसका उत्तर जो है आप लोग कमेंट कर दीजिएगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न है, सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलोने गात, मनहु नील मणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसमें कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे उत्प्रेक्षा अलंकार। मैंने आपको परिभाषा भी बताई थी कि जहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, जहाँ पर क्या होता है उत्प्रेक्षा के वाचक शब्द जैसे मनु मानो, जनु जानो, मनोह जनहु आदि उत्प्रेक्षा के वाचक शब्द हैं। और जहाँ पर ये जो शब्द हैं मेरे प्यारे बच्चों आ जाते हैं किसी भी उदाहरण में, वहां पर होता है उत्प्रेक्षा अलंकार। चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न है, रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? तो रोला छंद में कुल चार चरण होते हैं। अगला प्रश्न है, आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? तो यहाँ पर दीर्घ आ यानी बड़ा आ का प्रयोग किया गया है। मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न है, पंद्रहवां प्रश्न है, रचना के आधार पर वाक्य में कितने भेद हैं? तो मेरे प्यारे बच्चों रचना के आधार पर वाक्य में कितने भेद हैं, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। रचना के आधार पर वाक्य के तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको इस प्रश्न का आंसर कमेंट करके बताना है कि रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, पीताम्बर में कौन सा समास है? तो पीताम्बर में मेरे प्यारे बच्चों है बहुव्रीहि समास, जिसमें किसी अन्य पद या कर्ता की प्रधानता होती है, वहां पर होता है बहुव्रीहि समास। आंसू का तत्सम रूप क्या है? तो मेरे प्यारे बच्चों, आंसू का तत्सम रूप क्या हो जाएगा? अश्रु हो जाएगा। यहाँ पर ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न मेरे प्यारे बच्चों है, ताभ्या शब्द में वचन एवं विभक्ति क्या है? तो यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? चतुर्थी विभक्ति बहुवचन। यहाँ पर डी वाला ऑप्शन सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, निम्नलिखित में सर्वनाम कौन सा है? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा सी वाला ऑप्शन, वह क्या है? सर्वनाम है। चलिए वर्णनात्मक प्रश्न जो कि खंड बा के अंतर्गत पूछे जाएंगे, 50 नंबर के प्रश्न होंगे। इसमें से आप यहाँ पर पहला प्रश्न ध्यान देंगे, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। गद्यांश यहाँ पर है, यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर इस गद्यांश के नीचे दिए गए हैं तीन प्रश्न और आपको किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए तीन प्रश्नों को ही सॉल्व करना है। मेरे प्यारे बच्चों, आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, पहला जो गद्यांश है, क्योंकि पहले गद्यांश का पहला प्रश्न है उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। मेरे प्यारे बच्चों, संदर्भ में आपको पाठ का नाम भी लिखना होता है। तो किस पाठ से लिया गया है गद्यांश? मित्रता पाठ से। और लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं मित्रता पाठ के लेखक। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, फिर है गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या। तो जो रेखांकित अंश होगा उसी की व्याख्या करनी है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर अथवा में भी गद्यांश है, हे भगवान तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख ना मिलेगी। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर भी पहला प्रश्न है गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो यह जो गद्यांश है किस पाठ से लिया गया है? ममता शीर्षक पाठ से लिया गया है। और मेरे प्यारे बच्चों, इस पाठ के लेखक कौन हैं? जयशंकर प्रसाद जी। कौन है? जयशंकर प्रसाद जी हैं इस पाठ के लेखक। चलिए यहाँ पर गद्यांश के रेखांकित अंश की ही व्याख्या करनी होगी। अब यहाँ पर आप देखेंगे प्रश्न संख्या दो।
दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो पहला पद्यांश है, चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिर लहंगय, अंधे को सब कछु दर्शाई, बहिरो सुने गूंग पुनि बोले, रंक चलें सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंदो तही पाई। सूरदास जी के द्वारा रचित पद शीर्षक पाठ से लिए गए हैं। और मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये सभी पद्यांश जो हैं इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिए। साथ ही मेरे प्यारे बच्चों, आपको लिखने का तरीका भी आना चाहिए board exam में, कॉपी लिखने का, तो सारी चीज़ें मैं आपको क्लियर कराता रहूँगा। तो पद शीर्षक पाठ के रचनाकार कौन हैं? सूरदास जी हैं। चलिए अगला प्रश्न है, सुनि सुंदर बैन सुधारस साने, सयानी है जानकी जानी भली। यह जो है पद्यांश लिया गया है वन पथ पर, वन पथ पर शीर्षक पाठ से। लेखक या रचनाकार हैं गोस्वामी तुलसीदास जी। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग ध्यान दीजिएगा, यह जो है पद्यांश सूरदास जी का नहीं है, गोस्वामी तुलसीदास जी का है। चलिए यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे। अगला प्रश्न है, दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो संस्कृत के दो गद्यांश हैं, प्रत्येक गद्यांश होगा पाँच नंबर का। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो पहला गद्यांश है संस्कृत खंड का, ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायाश्च केंद्र स्थलमस्ति, यह लिया गया है वाराणसी शीर्षक पाठ से। किस पाठ से? वाराणसी शीर्षक पाठ से। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो दूसरा गद्यांश है, मानव जीवनस्य संस्करणम संस्कृति अस्माकं पूर्वजाः मानव जीवन संस्कृतुम महानताम प्रयत्नम अकुर्वन्, यह जो है संस्कृत खंड का गद्यांश है। किस पाठ से? भारतीय संस्कृति शीर्षक पाठ से लिया गया। मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग ध्यान देंगे। अगला प्रश्न है, दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। पांच नंबर का प्रश्न आएगा। यहाँ पर पहला पद्यांश है, मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा ना शोचति। तो मेरे प्यारे बच्चों, यह पद्यांश किस पाठ से लिया गया है? जीवन सूत्राणि शीर्षक पाठ से। अथवा में यहाँ पर पद्यांश है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। यह लिया गया है भारतीय संस्कृति शीर्षक पाठ से। मेरे प्यारे बच्चों, आप देखेंगे अगला प्रश्न है, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए। तीन नंबर का प्रश्न आएगा। जो भी खंड काव्य आपके जिले के लिए निर्धारित है उस खंड काव्य के किसी एक प्रश्न को सॉल्व करना है। तीन नंबर आपको मिल जाएंगे। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न यहाँ पर आप ध्यान देंगे छह का के अंतर्गत दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी प्रमुख एक रचना का नाम लिखना है। पाँच नंबर का प्रश्न आएगा। आप सभी लोग डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय तैयार कर लो, आपका काम बन जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों, अगला है प्रश्न यहाँ पर दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए अपनी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए, यानी उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख करना है। तो गोस्वामी तुलसीदास, सुमित्रानंदन पंत और महादेवी वर्मा, इनका भी जीवन परिचय वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग जरूर तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। अथवा मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। आप लोग इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करिएगा, बहुत ही इजी प्रश्न है। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप देखेंगे संस्कृत के इन सभी प्रश्नों को आपको तैयार कर लेना है। पुरु राजा कः आसीत, चंद्रशेखरा कः आसीत, वीरः केन पूज्यते, ये सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। तो आपको किसी एक विषय पर निबंध लिखना है, सात नंबर आपको पूरे पूरे मिल जाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप देखेंगे अगला है, यहाँ पर प्रश्न संख्या दस के अंतर्गत क्या है, अपनी विशेष रुचियों का उल्लेख करते हुए अपने मित्र को एक प्रार्थना पत्र लिखिए। अथवा में है उत्तर मध्य रेलवे को एक शिकायती पत्र लिखिए जिसमें टिकट निरीक्षक द्वारा किए गए अभद्र व्यवहार का उल्लेख हो। तो यहाँ पर आपने देखा हिंदी विषय का मॉडल पेपर। उम्मीद करता हूँ आप अच्छा सा अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो। जय हिंद।